नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आप सभी के लिए न्यू जॉब का अपडेट लेकर आ गए हैं और आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड के जॉब के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे UIDAI की तरफ से लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकाला गया है, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको अपडेट किया जाएगा। UIDAI का मतलब क्या होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, unique identification authority of India की तरफ से, यानी कि जो आधार कार्ड यहाँ पे आपका बना है तो इसके थ्रू आपका रिक्रूटमेंट निकाला गया है। ठीक है, सो यार यहाँ पे कैसे आपको पता करना है कि किस किस पोस्ट पे जॉब है, आधार कार्ड भर्ती में किस किस पोजीशन पे जॉब निकाला गया है, नोटिफिकेशन आपको कैसे मिलेगा, ये रहा नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं। सो ये नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा, किस पोस्ट पे जॉब है और कैसे आपको अप्लाई करना पड़ेगा, ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में सीखने वाले हो। सो अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हो, आपको यहाँ पे आधार कार्ड में जॉब करना है, UIDAI में जॉब करना है, तो ये आप लोगों के लिए वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में आपको सब कुछ सिखाया जाएगा। ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा, ये वीडियो मैं छोटा सा छोटा बनाऊंगा, बट इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानकारी ऐड करके दूंगा। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखना और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिले। ठीक है, अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आधार कार्ड भर्ती आ गया है 2024 का। डायरेक्ट यहाँ पे सिलेक्शन भी हो सकता है काफ़ी सारे पोजीशन पे, और कुछ पोस्टों पे 10वीं पास भी अप्लाई कर सकते हैं, 12th पास भी और ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी गुड मिलेगा अकॉर्डिंग आपके पोस्ट और यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के रूल के हिसाब से, UIDAI के रूल के हिसाब से महिला पुरुष सभी अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब कैसे अप्लाई करना है, कैसे क्या करना है, आगे आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, तो अब क्या करना है दोस्तों, बस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना है और पूरा देखना है, कहीं पे स्किप नहीं करना है। देखो क्या करना है, अगर आपको आधार कार्ड भर्ती का जॉब का डिटेल देखना है तो सबसे पहला काम यह है कि यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में कोई भी ऐसा ब्राउजर ओपन करना है और सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना है Pixel tech job, PIXEL Pixel TECH tech JOB इतना टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पे पिक्सल टेक जॉब सर्च करेंगे तो टॉप पे वेबसाइट आ जाएगा, पिक्सल टेक जॉब डोमेन भी देख सकते हैं, pixel tech one two dot blogspot dot com. इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है, क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग हमारी वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मल्टीपल जॉब्स के आर्टिकल अपडेट किए जाते हैं। हमें यहाँ पे आधार कार्ड का जॉब का डिटेल निकालना है, यानी कि जो यहाँ पे UIDAI की तरफ से रिक्रूटमेंट निकाला गया है वो निकालना है। सो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना आधार, यहाँ पे सर्च कर लेना AADHAAR। जैसे आप यहाँ पे आधार सर्च करेंगे तो आधार का यहाँ पे रिक्रूटमेंट का आर्टिकल आएगा। तो आपको ये देख सकते हैं 23-24 का है, तो यहाँ पे इस पर क्लिक करना और जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने एक आर्टिकल आ जाएगा। इस आर्टिकल में काफ़ी कुछ जानकारी मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, unique identification authority of India की तरफ से यहाँ पे भर्ती निकाला गया है। पोस्ट नेम भी देख सकते हैं, रीजनल ऑफिसर का जॉब भी देखने को मिलेगा, deputy director, account officer, assistant account officer, accountant, ऐसे ऐसे करके काफ़ी सारे पोस्टों पर जॉब देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अप्लाई मोड ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है, मतलब ऑनलाइन भी अप्लाई होगा, ऑफलाइन भी अप्लाई होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं, Indian candidate male female both apply कर सकते हैं। एज 18 प्लस है, मतलब कहीं पे जॉब करने के लिए एज कम से कम 18 या फिर 18 प्लस होना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए जॉब का ऑफिशियल नोटिफिकेशन वेरीफाई करना है। अब बात करें इस सिलेक्शन कैसे होगा, तो यहाँ पे दोस्तों ऑर्गेनाइजेशंस के रूल के हिसाब से, बाकी यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10th 12th और ग्रेजुएशन मांगा गया है, पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है। हर एक पोस्ट पे अलग अलग क्वालिफिकेशन, सैलरी गुड मिलेगा अकॉर्डिंग आपके पोस्ट। और यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस के रूल के हिसाब से नो फीस है, फ्री अप्लाई होगा, लास्ट डेट दिया नहीं गया है, आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मिलेगा। तो अब कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये आर्टिकल आप लोग अच्छे से पढ़िएगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा अप्लाई का लिंक, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सो आपको यहाँ पे अप्लाई के लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई के लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप लोग रीडायरेक्ट हो जाएंगे यहाँ पे दोस्तों आधार कार्ड के जॉब के पेज पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
जो भी यहाँ पे दोस्तों वर्क विथ UIDAI में जो भी रिक्रूटमेंट आया है कॉन्ट्रैक्ट बेस में, यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वैकेंसी देख सकते हैं, ये देख सकते हैं क्लोज डेट 15 जनवरी, तो ऑलरेडी जनवरी हो गया है, आप देख सकते हैं 15 जनवरी हो गया, तो ये जो एप्लीकेशन है ये क्लोज कर दिया गया होगा। बट और भी जॉब यहाँ पर है, आप देख सकते हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं क्लोजिंग डेट 19 जैन है, ठीक है, 19 जनवरी है। बाकी नीचे देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं ये 7 फरवरी है, ठीक है, जनवरी फरवरी काफ़ी डेट है। और नीचे आएंगे तो देख सकते हैं 21 फरवरी है, 1 मार्च है, और यहाँ पर देख सकते हैं 15 फरवरी है। ऐसे ऐसे करके इस पेज पे आपको काफ़ी सारे रिक्रूटमेंट जॉब देखने को मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, देखना है कि आपको किस पोजीशन का डिटेल देखना है, किस पोस्ट का डिटेल देखना है। अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट पर डिटेल देखना है तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने ऐसा नोटिफिकेशन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दोस्तों डिप्टी डायरेक्टर का जॉब है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी और क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है यहाँ पे दिया गया है। और नीचे की तरफ आएंगे और भी डिटेल मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि और नीचे आएंगे तो एज लिमिट का डिटेल है यहाँ पर दिया गया है मैक्सिमम। और नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या सैलरी मिलेगा वो भी मेंशन है, देख सकते हैं अच्छी खासी सैलरी मिलेगा। और नीचे आएंगे तो और भी डिटेल है, जैसे कि यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये अप्लाई होने वाला है ये ऑफलाइन अप्लाई होगा। ये एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको एचआर के पास अपना फॉर्म भर के सबमिट करना है, भेजना होगा, ठीक है। आप यहाँ पे ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये भी देखने को मिल जाएगा कि अप्लाई फॉर्म कौन सा है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये है अप्लाई फॉर्म, ठीक है। इसे आपको प्रिंट करवा लेना है। प्रिंट करवाने के बाद इसे आपको भरना है, मतलब आप किस पोस्ट के लिए अपील कर रहे हैं, नेम कैंडिडेट का क्या है, मेल फीमेल, पासपोर्ट साइज का photo, date of birth, address देना है और आपको अपना क्वालिफिकेशंस का डिटेल यहाँ पे देना है, ऑर्गेनाइजेशंस का डिटेल देना है, मतलब जो भी जो भी डिटेल्स मांगता है वो आपको यहाँ पे लिखना है, भरना है, फिलअप करना है, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है ऑलरेडी यहाँ पे बताया गया है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कैसे अप्लाई करना है यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। ये एड्रेस है, यहाँ पे जाएगा फॉर्म। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ईमेल के थ्रू आप भेज सकते हैं, इनका ये ईमेल एड्रेस है, ठीक है। तो यहाँ पे भी भेज सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा लास्ट डेट वगैरह भी देखने को मिल जाएगा, तो ये सब भी आपको अच्छे से देख लेना, ठीक है। किसी भी पोस्ट पे अप्लाई करो तो लास्ट डेट देख लेना कि आप इन डेटेड में अप्लाई कर रहे हो या फिर ओवर डेट में कर रहे हो, ये आप देख लेना, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी एक पोस्ट है जो कि ऐसा डायरेक्टर का जॉब है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी कुछ डिटेल है, जैसे कि क्वालिफिकेशन, स्किल्स, सैलरी सब कुछ मिलेगा। और साथ साथ में दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कैसे अप्लाई करना है वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसा यहाँ पे लास्ट डेट देख सकते हैं, द लास्ट डेट जो कि 15 फरवरी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो लास्ट डेट देखना इंपॉर्टेंट है। सो इस प्रकार से आपको यहाँ पे UIDAI में जॉब के लिए डिटेल निकालना है और अप्लाई करना है। मैंने आपको ईजी तरीके से बता दिया है, ज़्यादा कुछ यहाँ पे घुमाया नहीं है वीडियो, ताकि आप लोग आसानी से समझ सको। बाकी मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। देखो अगर आपको यहाँ पे आधार में जॉब का डिटेल देखना हो, यानी कि में जॉब का डिटेल देखना हो तो डायरेक्ट आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हो। इसके लिए अपने फ़ोन में कोई भी ऐसा ब्राउजर ओपन करके सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना UIDAI। जैसे आप यहाँ पे UIDAI search करेंगे तो यहाँ पे टॉप पे वेबसाइट आ जाएगा। यहाँ पे unique identification authority of India का वेबसाइट, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे पूछा जाता है कि आप लोग अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करें, मतलब आप किस लैंग्वेज में इस वेबसाइट को व्यू करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद ये ऐसा पेज ऐसा रिलोड होगा और हमारे सामने ऑफिशियल वेबसाइट आएगा। अब यहाँ पे आने के बाद जॉब का डिटेल कहाँ से निकलेगा ये हम बताते हैं। देखो इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे देखो आपको मिल जाएगा अलग अलग लेबल, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सो यहाँ पे आपको अबाउट UIDAI के लेबल पे आना है और जैसे आप इधर आएंगे तो यहाँ पे एक लेबल है वर्क विथ UIDAI का। सो यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी बनाया गया है, जैसे कि टेंडर्स का वर्क है और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफेशनल टेक्निकल में भी वर्क है और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस में भी वर्क है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि आपको किस कैटेगरी में जॉब देखना है। यहाँ पे ऐसा हम हर एक पेज को ओपन कर देते हैं, टेक्निकल वाला भी, बाकी यहाँ पर टेंडर्स भी ओपन कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख लेना कि आपको किस कैटेगरी में जॉब देखना है, सब पे क्लिक कर लेना और हर एक कैटेगरी में आपको जो भी रिक्रूटमेंट आया होगा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आता है इस पेज पे अपडेट होता है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो NISG में जो भी रिक्रूटमेंट निकाला गया होगा यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। बाकी अभी अगर हम देखेंगे तो नो रिक्रूटमेंट है, कोई भी यहाँ पे जॉब अपडेट नहीं है, बट यहाँ पे भी जॉब अपडेट होता है कभी कभी, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, बाकी टेंडर्स इधर देख सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से आपको जॉब का डिटेल निकालना है, जिस भी पोस्ट पे अप्लाई करना है, जिस भी प्रोफाइल को आपको व्यू करना है उस पर क्लिक करो, प्रोफाइल अच्छे से रीड करो, एलिजिबल है, इंटरेस्टेड है तो आवेदन करिएगा। How to apply का डिटेल ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मिल जाता है। सो इस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। बाकी कोई डाउट है तो कमेंट में बताइएगा। एंड जाते जाते मैं आपको बता दूं, कभी भी अगर आपको कोई कॉल करके मेल करके किसी भी प्रकार का नौकरी के लिए पैसे की मांग करें, बोले हम इस कंपनी से इस ऑर्गेनाइजेशन से बोल रहे हैं इतना पेमेंट करो, ये OTP बताइए, डायरेक्ट हम भर्ती करवा देंगे, तो इन सब झांसों में आके किसी को कोई भी पैसा नहीं देना है। बाकी हम मिलेंगे किसी नए जॉब अपडेट में, तब तक के लिए bye bye and take care.